दोस्तों, बहुत ही महतवपून संदेश हैं, करपया एक बार सुने जरूर। गैर हाजिर कंधे विश्वास सहाब अपने आपको भागय शाली मानते थे, कारण यह था कि उनके दोनों पुत्र आई आई टी करने के बाद, लगभग एक करोड रुपे का वितन अमेरिका में प्राप्त कर रहे थे विश्वास सहाब जब सेवा निवरत हुए, तो उनकी इच्छा हुई की उनका एक पुत्र भारत लोटाए और उनके साथ रहे परन्तु अमेरिका जाने के बाद, कोई पुत्र भारत आने को तयार नहीं हुआ उल्टे उन्होंने विश्वास सहाब को अमेरिका आकर बसने की सला दी विश्वास सहाब अपनी पतनी भावना के साथ अमेरिका चले गए परन्तु उनका मन वहां बिलकुल भी नहीं लगा, और वे भारत लोटाए दुर्भाग्य से विश्वास सहाब की पतनी को लखवा हो गया और पतनी पूर्ण तय पती की सेवा पर निर्भर हो गई पराते नित्यक्रम से लेकर खिलाने पिलाने दवाई देने आदिका संपूर्ण कारे विश्वास सहाब के भरोसे पर था पत्नी की जुबान भी लक्वे के करण चली गई थी, विश्वास सहाब पूर्ण निष्ठा और सने से पति धर्म का निर्वाह कर रहे थे एक रात्री, विश्वास सहाब ने दवाई बगएरा देकर भावना को सुलाया और स्वेम भी पास लगे हुए पलंग पर सोने चले गई रात्री के लगबग दो बजे हार्ट अटेक से विश्वास सहाब की मृत्ती हो गई पत्नी परात्र 6 बजे जब जागी तो इंतिजार करने लगी कि पति आकर नित्य करम से निवरत होने में उसकी मदद करेंगे इंतिजार करते करते पत्नी को किसी अनिष्ट की आशंका हुई चोंकि पत्नी स्वम चलने में असमर्थ थी उसने अपने आपको पलंग से नीचे गिराया और फिर घिसटते हुए अपने पती के पलंग के पास जा पहुँची उसने पती को हिलाय डुलाया पर कोई हल चल नहीं हुई पत्नी समझ गई कि विश्वास सहाब अब नहीं रहे पत्नी की जुबान लगपी के कारण चली गई थी अता किसी को आवाज देकर बुलाना भी पत्नी की वश में नहीं था घर पर और कोई सदश्य भी नहीं था फोन बाहर ड्राइंग डूम में लगा हुआ था पत्नी ने पडोसी को सूचना देने के लिए घिसटते हुए फोन की तरफ बढ़ना शुरू किया लगभग चार घंटे की मशक्कत के बाद वह फोन तक पहुँची और उसने फोन के तार को खिंच के उसे निचे गिराया पडोसी के नमबर जैसे तैसे लगाए पडोसी भला इंसान था फोन पर कोई बोल नहीं रहा था पर फोन आया था अतवे समझ गया कि मामला गंभीर है उसने आस पडोस के लोग को सूचना देकर इखटा किया दरवाजा तोड़कर सभी लोग घर में गुशे उन्होंने देखा विश्वास सहाब पलंग पर मृत पड़े थे था पतनी भावना टेलीफोन के पास मृत पड़ी थी पहले विश्वास और फिर भावना की मौत हुई जैनाजा दोनों का साथ साथ निकला पूरा महला कंधा दे रहा था परन्त दो कंधे मौजूद नहीं थे जिसकी माबाप को सबसे ज्यादा उम्मीद थी शायद विकंधे करोड़ो रुपे की कमाई के भार के साथ अती महतो कांक्षा से पहले ही दबे हुए थे लोग बाग लगाते हैं फल के लिए उलाद पालते हैं बुढ़ापे के लिए कुछी उलाद अपना फर्ज निभा पाते हैं अती सुन्दर कहा है कभी ने मत शिक्षा दो इन बच्चों को चांद सितारे छुने की चांद सितारे छुने वाले छुमंतर हो जाएंगे अगर दे सको शिक्षा तो दो तुम्हेने चरण छुलेने की जो मिट्टी से जुड़े रहेंगे वही रिष्टे निभाएंगे करपाय से बच्चों को ज़रूर सुनाएं अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेर करें जय हिंद जय भारत